हाय दोस्तों, welcome back to my channel. एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज एक और नए वीडियो लेके आ चुका हूँ nuendo सीरीज की। ये नेक्स्ट वीडियोस है और आज की जो वीडियो है इसमें हम इनपुट सेट करना सीखेंगे कि कैसे हम इसके अंदर अपना इनपुट सेटअप कर सकते हैं। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और बहुत ही छोटी सी वीडियोज़ है ये, लेकिन आप लोगों के लिए बहुत ही काम की वीडियोज़ होने वाली है। तो आइए आज के वीडियो को देख लेते हैं, साथ में वीडियोज़ को लाइक भी कर दीजिएगा दोस्तों। दोस्तों वीडियो में मैं आपको इनपुट सेटअप करना बता रहा हूँ, तो इसके लिए हमें करना क्या होता है, बहुत इजी स्टेप मैं आपको बता रहा हूँ। ऊपर की साइड में आप देखिए कई सारे ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन होता है स्टूडियो का, ये वाला ऑप्शन स्टूडियो का है। यहाँ पे जब आप आएंगे दोस्तों तो सबसे नीचे सबसे पहले तो आपको आना है इस स्टूडियो डिवाइस के अंदर आने के बाद इस लिस्ट में आपको सबसे नीचे स्टूडियो सेटअप आपको दिखेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का एक और पेज खुलेगा। इस पेज में अब आपको मैं ऑडियो इनपुट डालना बता रहा हूँ, लेकिन उससे पहले हम ये समझ लेते हैं कि इनपुट होता क्या है। दोस्तों इनपुट जो होता है वो हम बोल सकते हैं कि हमारा जो साउंड कार्ड होता है, ऑडियो इंटरफेस। अब कुछ लोगों को यहाँ पे ऑडियो इंटरफेस भी नहीं पता होगा, तो ऑडियो इंटरफेस एक ऐसा हार्डवेयर डिवाइस है जिसको हम लोग अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं यूएसबी के माध्यम से, थंडरबोल्ट के माध्यम से, जिससे हम लोग जो है अपना साउंड रिकॉर्ड कर सके या अपना इंस्ट्रूमेंट रिकॉर्ड कर सके या अपना जो है मॉनिटर में इसकी आउटपुट दे सकें। सो साउंड कार्ड आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और साउंड कार्ड में दो चैनल, चार चैनल, छः चैनल, आठ चैनल के इनपुट आते हैं। अब इनपुट का मतलब है कि इसके अंदर आप अपना या तो माइक लगाएंगे, चाहे वो डायनेमिक माइक हो, कंडेंसर माइक्रोफोन हो या फिर आपका कोई वर्चुअल इंस्ट्रूमेंट हो, तो वो आप कनेक्ट करेंगे साउंड कार्ड में। मोस्टली जो एक नॉर्मल स्टैंडर्ड साउंड कार्ड होता है उसके अंदर दो इनपुट मोस्टली होता ही होता है। तो उसी तरह से आपको यहाँ पे साउंड कार्ड सेटअप करना है और सबसे पहले तो आपको ड्राइवर इंस्टॉल करना है। यहाँ पे कई लोग गलती ये करते हैं कि वो साउंड कार्ड तो परचेज किए हुए होते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता होता कि ड्राइवर को कैसे इंस्टॉल करते हैं। सो ड्राइवर इंस्टॉल करने के लिए आपको सबसे पहले तो गूगल विजिट करना होगा। आपका जो भी कंपनी का या जो भी आपका डिवाइस आप यूज़ कर रहे हैं उसका ऑडियो ड्राइवर लिख के सर्च करेंगे गूगल पे तो आपको साउंड कार्ड का ड्राइवर मिल जाएगा। मेरे केस में फोकसराइट का ड्राइवर है इंस्टॉल्ड हमारे सिस्टम में, तो आपको इस तरह से सबसे पहले तो ड्राइवर इंस्टॉल करना है, उसके बाद ही यहाँ पे ये शो करेगा। अब यहाँ पे स्टूडियो सेटअप के अंदर यहाँ पे एक ऑडियो सिस्टम और नीचे एक आप देख रहे हैं एफ एल स्टूडियो एस ई ओ। ये एस ई ओ इसलिए आ रहा है क्योंकि मैं एफ एल स्टूडियो से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ इस समय स्क्रीन, और यहाँ पे ऑडियो सिस्टम में एस ई ओ ड्राइवर ऊपर में दिख रहा होगा। यहाँ पे अभी F L studio S E O select है। आपका साउंड कार्ड जो भी होगा वो आपको सेलेक्ट करना है। सपोजली यहाँ पे मेरा फोकसराइट यूएसबी एस ई ओ है तो हम इसको स्विच कर लेंगे। मैं स्विच नहीं करूँगा, आप स्विच करेंगे, क्योंकि मैं स्विच करूँगा तो अभी साउंड मेरी चली जाएगी। अगर आपका थंडरबोल्ट है जैसे मैंने आपको बताया तो यहाँ से आपका वो भी ऑप्शन आएगा।
और यहाँ पे और भी कई सारे ऑप्शन आते हैं, जैसे S E O for all, F L studio, generic low latency, S E O driver. तो ये जेनरिक लो लेटेंसी बेसिकली हमारे सिस्टम का है, जो क्यूबेस या nuendo यूज़ करते हैं उनके लिए ये ऑप्शन है, तो वो इसको यूज़ कर सकते हैं। बट मैं प्रीफर नहीं करूँगा कि आप इसको यूज़ करें। आप यूज़ करें फोकस राइट का, आपका जो साउंड कार्ड सपोर्ट करता है ड्राइवर, उसको यूज़ करना ज़्यादा बेटर होगा। कई बार हमारा जो साउंड कार्ड है वो प्लग एंड प्ले होता है, तो इन केस में आपको साउंड कार्ड ड्राइवर सेट करने की ज़रूरत नहीं होगी आपके सिस्टम में, लेकिन यहाँ पे आपको सेट करना पड़ेगा। यहाँ पे आप जब ओपन करेंगे तो आपकी वो ड्राइवर यहाँ पे दिखेगी। अगर आपको नहीं दिखता तो एस ई ओ फॉर ऑल यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो ड्राइवर यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे उससे नीचे ये ऑप्शन आएगा F L studio S E O. F L studio S E O अभी आ रहा है इसलिए क्योंकि जो ड्राइवर था उसका यहाँ पे ऑप्शन है और इसमें हम लोग इनपुट सेटअप कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे अगर कंट्रोल पैनल इसका ओपन करता हूँ तो एफ एल स्टूडियो एस ई ओ का जो कंट्रोल पैनल है वो यहाँ पे ओपन हो रहा है। और बफर लेंथ अभी देखिए बहुत ज़्यादा मैंने रखा हुआ है, क्योंकि अगर मैं कम रखूँगा तो ये लैग करेगा और सिस्टम में प्रॉब्लम आएगा, मैं वॉइस भी रिकॉर्ड नहीं कर पाऊँगा, इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा बढ़ा के रखा है। तो ये चीज़ों को आपको ध्यान नहीं देना है। रिकॉर्डिंग जब आप करेंगे तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा बफर साइज क्या होगा और सैंपल रेट क्या रखना है, वो भी मैं आपको आगे नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, तो उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। यहाँ पे आपको अपना इनपुट सेलेक्ट करना है, जो भी इनपुट होगा, और यहाँ पे आपका आउटपुट सेलेक्ट करेंगे, जो भी आउटपुट होगा। जैसे मेरा जो आउटपुट है वो फोकस राइट है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फोकस राइट सेलेक्टेड है। तो ये सेटिंग आपको यहाँ से करना है इनपुट डालने के लिए। इसके बाद दोस्तों मेन सेटिंग्स आता है कि हम लोग चैनल के अंदर इनपुट कैसे डालेंगे। तो जैसे यहाँ पे स्टूडियो के अंदर हम लोग आते हैं तो यहाँ पे ऑडियो कनेक्शन का एक ऑप्शन आएगा। फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ, स्टूडियो के अंदर ऑडियो कनेक्शन सबसे ऊपर है, एफ फोर बटन भी दबाएंगे तो ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अभी आप ध्यान से देखिए, इनपुट के अंदर मैंने दो इनपुट डाल रखा है, क्योंकि मेरा जो साउंड कार्ड है वो दो इनपुट सपोर्ट करता है, दो चैनल हम इन कर सकते हैं। यानी आप एक में इंस्ट्रूमेंट रिकॉर्ड कर सकते हैं, एक में माइक्रोफोन रिकॉर्ड कर सकते हैं, या दोनों में आप माइक्रोफोन रिकॉर्ड कर सकते हैं, आपकी चॉइस है। तो मैंने यहाँ पे दो इनपुट डाल रखा है। अब इनपुट कैसे डालते हैं मैं आपको एक इनपुट डाल के दिखाता हूँ, और इसको भी मैं रिमूव कर देता हूँ। तो हमने यहाँ से इनपुट हटा दिया। दोस्तों अब इनपुट कैसे डालेंगे, इनपुट डालना बहुत ईजी है। यहाँ पे एड बस पे क्लिक करना है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे स्टूडियो लिखा हुआ आ रहा है, आपको स्टूडियो नहीं लगाना है। अगर आपका साउंड कार्ड होगा, चाहे फोकस राइट हो, बैरिंजर हो, तो वो मोनो साउंड, वो मोनो इनपुट सपोर्ट करता है, तो आपको मोनो यहाँ पे सेलेक्ट करना है। आपका जितने चैनल का इनपुट होगा वो यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे बस नेम आप कुछ भी डाल सकते हैं, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ स्टूडियो इनपुट, और यहाँ से एड बस पे हम क्लिक करेंगे तो हमारा जो इनपुट है वो यहाँ पे बन गया। फर्स्ट में इनपुट वन, सेकंड में इनपुट टू। अब इनपुट वन इनपुट टू क्या है मैं आपको समझा देता हूँ। आपके साउंड कार्ड में दो इनपुट होंगे, तो पहले वाले में लिखा होगा वन और सेकंड वाले में टू, तो ये उसी का वन एंड टू है।
अब बात करते हैं आउटपुट का। दोस्तों आउटपुट जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपके साउंड से या तो एक आउटपुट निकलेगा या मल्टीपल आउटपुट निकलेंगे। तो अगर आपका sound card multiple output support कर रहा है तो आपको मल्टीपल स्टूडियो आउट बनाना है। तो यहाँ से दोस्तों मैं इसको भी हटा देता हूँ, रिमूव बस स्टूडियो पे क्लिक करेंगे और ये भी यहाँ से बंद हो जाएगा। अभी हमारा कोई भी आउटपुट यहाँ से नहीं आ रहा है तो हम सिंपली एड बस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम स्टूडियो लेंगे। मैं आपको जो भी चीज़ें बता रहा हूँ क्लियर समझा रहा हूँ, अगर किसी तरह की डाउट है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। स्टूडियो आउट रखेंगे और यहाँ पे काउंट वन ही रखेंगे। काउंट वन इसलिए क्योंकि हमारा जो साउंड कार्ड है वो एक ही आउटपुट सपोर्ट करता है। बस नेम में हम यहाँ पे लिख देंगे स्टूडियो आउटपुट और यहाँ से एड बस पे क्लिक करेंगे तो आपका जो आउटपुट है वो यहाँ पे बन गया। तो इस तरह से आप यहाँ पे इनपुट आउटपुट सेट कर सकते हैं। दोस्तों कंट्रोल रूम भी एक होता है और इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियोज में आपको कंट्रोल रूम के बारे में बताऊंगा। अभी के लिए फिलहाल इतना ही बताया मैंने इनपुट और आउटपुट को कैसे सेटअप करते हैं। आई होप कि आप लोग बहुत इजीली समझ पाए होंगे और अगर कुछ डाउट है तो आप लोग हमें नीचे कमेंट में जरूर पूछेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोज़ में बहुत जल्द।